हम लोग आज मुंबई में हैं, महाराष्ट्र की बात करते हैं। अहम स्टेट है इस चुनाव में, ये आप मानेंगे। पिछली बार आप लोग शिवसेना के साथ थे, 48 में 41 सीटें यहाँ मिली थी। इस बार थोड़ी खिचड़ी है, दो दल टूट गए हैं, एक दल आपके साथ है, एक दल प्रधानमंत्री डुप्लीकेट शिवसेना बोलते हैं। तो इसको इस बार आप कैसे देखते हैं? 28 सीटों पर आप लड़ रहे हैं और 23 सीट पिछली बार भारतीय जनता पार्टी की आई थी, क्या ये डिफेंड कर पाएंगे? क्योंकि बिग पिक्चर में महाराष्ट्र बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए।
आपको याद होगा 2019 का लोकसभा चुनाव नरेंद्र मोदी जी के नाम पे लड़ा गया।
जी।
मुझे अभी तक याद है कि हमारे यहाँ के एमपी को, शिवसेना के एमपी को जिताने के लिए मैं गली गली में घुमा हूँ, हर एसोसिएशन और रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशंस की मीटिंग्स में लोगों को कहा है कि आप मोदी जी को देख के वोट करिए, मोदी जी का चुनाव है, देश के प्रधानमंत्री चुनने का चुनाव। शिवसेना के एमपी जीते थे मोदी जी के नाम पे और वो भली भांति वो सब समझते हैं। ऐसे ही 19 के असेंबली इलेक्शन में देवेंद्र Fadnavis मुख्यमंत्री बनेंगे, बार बार कहा जाता था, उजागर होता था। कई ऐसे स्टेजेस पे पब्लिक मीटिंग्स में जहां उद्धव ठाकरे जी भी बैठे रहते थे तो ये कहा जाता था कि देवेंद्र Fadnavis को मुख्यमंत्री बनाना है इस चुनाव। उसके बाद विश्वासघात उद्धव ठाकरे जी ने किया, मोदी जी के साथ, देवेंद्र Fadnavis के साथ। आखिर हमारा गठबंधन था, गठबंधन ने वोट लिए थे, मेजोरिटी ली थी, लेकिन उनकी जो महत्वाकांक्षा थी किसी ना किसी तरीके से मुझे मुख्यमंत्री बनना है और शायद अपने लड़के को स्थापित करने की जो चाहत, उस लालच में उन्होंने त्याग दिया बाला साहेब ठाकरे का हर एक वो असूल जिसके लिए शिवसेना खड़ी हुई थी, Hindutva को त्याग दिया उन्होंने। बाला साहेब ने जो बड़ा फेमस उनका वाक्य है कि मैं अपनी पार्टी बंद कर दूंगा लेकिन कांग्रेस से कभी गठबंधन नहीं करूंगा, उसको त्याग दिया। और तुष्टिकरण की राजनीति के साथ उद्धव ठाकरे जी जाके राहुल गांधी की गोद में बैठ गए। मैं समझता हूं कि शिवसेना के अंदरूनी इसका काफी गुस्सा था। एमपी एमएलए भी देख रहे थे कि उनका अगली बार कोई अस्तित्व नहीं रहेगा इस प्रकार से, और इस परिस्थिति में लगभग पूरी शिवसेना ने तय किया कि हमें नेता बदलना पड़ेगा। और जब नेता बदला, उन्होंने एकनाथ शिंदे जी को नेता बनाया, तो कुछ लोगों ने तय किया कि वो पार्टी के बाहर रहेंगे। उद्धव ठाकरे जी एक स्प्लिंटर ग्रुप बन के रह गए, कुछ दो चार सीनियर लीडर्स ही हैं उनके पास, बाकी पूरे एमपीज एमएलएज अधिकांश तो ओरिजिनल शिवसेना के साथ ही है। तो ये कोई स्प्लिट नहीं है, शिवसेना is intact, छोटा स्प्लिंटर ग्रुप बाहर है। वैसे ही राष्ट्रवादी कांग्रेस, Ajit Pawar is the natural leader.
Sharad Pawar अपनी लड़की को बचाने के लिए उन्होंने अपनी पार्टी को त्याग दिया, नहीं तो, तो 14 में भी बीजेपी के साथ गए, 17 में जाना चाह रहे थे, 19 में गए और फिर बैक ट्रैक किया।
ऐसा नहीं लगता कि कुछ सिंपैथी हो सकती है उद्धव ठाकरे और शरद पवार के लिए?
सिंपैथी तो मोदी जी और Fadnavis के लिए होगी, क्योंकि आफ्टर ऑल धोखा तो इनको दिया गया, बैक स्टेप तो इनको किया गया, विश्वासघात तो मोदी जी और Fadnavis जी के साथ हुआ। तो इफ एट ऑल सिंपैथी होगी तो अधिकांश लोगों में इनके लिए सिंपैथी होगी, कुछ मात्रा में अजीत पवार के लिए सिंपैथी होगी जिसको पॉन बनाया गया।
अपोजिशन का कहना है कि आप लोग इतने कॉन्फिडेंट हैं महाराष्ट्र में एक तरफ, और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि शरद पवार और उद्धव ठाकरे, शरद पवार जो है अजीत पवार को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कोई मैसेजिंग है, इस, इसको कैसे पढ़ा जाए, इसको कैसे देखा जाए?
अब मुझे लगता है उन्होंने तो सिर्फ जब शरद पवार जी ने घुटने टेक दिए और उन्होंने बताया कि अब हम हमारी पार्टी या छोटी पार्टियां कांग्रेस में विलीन हो जाएंगी, तो ये स्पष्ट हो गया। और ये बारामती के चुनाव के बाद का तो ये तो स्पष्ट हो गया कि उन्होंने, उनका अंदाजा आ गया है कि बारामती में सुनेत्रा पवार जी जीत रही है और सुप्रिया सुले जी हार रही है। और उनको ध्यान में है कि उनके पास तो एक ही लक्ष्य है कि कैसे सुप्रिया सुले जी को बचाना।
जी।
तो अब तो ना उनके पास राज्यसभा रहेगी देने के लिए, लोकसभा हार जाएंगे। तो इसलिए शायद उन्होंने सोचा होगा कि मैं सुप्रिया सुले को कांग्रेस ज्वाइन करा दूंगा, पार्टी में और कुछ तो रखा ही नहीं है, तो सुप्रिया सुले जी कांग्रेस ज्वाइन कर देंगे तो वैसे ही उनका जो स्प्लिंटर ग्रुप है उसमें भी कुछ ज्यादा रहेगा नहीं।
जी।
वैसे ही उद्धव ठाकरे जी तो कांग्रेस की बी टीम बन गए, उनके ही कहने पे, उनके ही सलाह मशवरे पे चल रहे हैं। तुष्टिकरण की राजनीति has become the calling card of Uddhav Thackeray ji, जो कितनी हैरानी की बात है, उन्होंने हिंदुत्व को त्याग दिया, बाला साहेब के सभी मूल सिद्धांतों को त्याग दिया।